हाय एवरीवन, सो आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं MDP के ऊपर, मतलब Markov Decision Process के ऊपर। MDP बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये कॉन्सेप्ट मतलब क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं इसके, ठीक है। एम डी के MDP के अलावा दो और टॉपिक हैं जो कि reinforcement Learning का ही पार्ट है, बट MDP से थोड़ा सा अलग है, तो उसके लिए भी यार वीडियोस बनानी पड़ेंगी जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक है भैया सारसा, दूसरा है क्यू लर्निंग। सो ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है एंड पेपर के अंदर ये तीन क्वेश्चंस में से एक या दो क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो दो क्वेश्चन तो समझ लो इन तीन क्वेश्चन में से आपको Machine Learning के पेपर के अंदर मिलने मिलने। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी वो सपोर्ट वेक्टर मशीन, वो मैंने बता दी है। अगर समय बचेगा तो इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है बायस थ्योरम या बेसियन लर्निंग के अकॉर्डिंग, उसके ऊपर भी समय होगा तो ज़रूर वीडियो बना दी जाएगी। सो अभी स्टार्ट करते हैं भाई MDP के ऊपर चर्चा करना, एंड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आप लोगों को Machine Learning के True Engineer Important के अंदर सुपरवाइज लर्निंग पढ़ाया, अनसुपरवाइज पढ़ाया एंड reinforcement Learning पढ़ाया। सो जो reinforcement Learning है वही मेजर पार्ट है इन तीनों के ऊपर, ठीक है। MDP भी आप इसी से पढ़ने वाले हो। अगर reinforcement Learning आपको आती है तो आप सारसा भी कर लोगे एंड क्यू लर्निंग जो नेक्स्ट है, है ना, ये सारी चीज़ें आप कर लोगे जब आपको ये reinforcement Learning समझ में आ रही हो तो। Reinforcement Learning में कुछ नहीं होता है, जस्ट सिंपल एक एजेंट होगा, है ना, जो कि इन्वायरमेंट से सीखता जाएगा और फिर स्टेट चेंज करते करते एक अपना आउटपुट प्रोड्यूस करता जाएगा। अगर उसका मतलब उसको रिवॉर्ड मिलेगा, अगर उसने सही काम किया तो उसको रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है, आउटपुट उसने प्रेडिक्ट सही तरीके से किया तो, अदरवाइज उसको पेनल्टी बननी पड़ेगी। तो ये चीज़ रहती है reinforcement Learning के अंदर। I think आपको reinforcement Learning ऑलरेडी क्लियर होगा, तभी आप MDP तक पढ़ रहे हो, ठीक है। तो अगर MDP नहीं आती है तो भाई मैं हाईली रिकमेंडेड करूँगा कि यार True Engineer के अंदर जो वीडियो पड़ी हुई है जिसके अंदर मैंने reinforcement Learning समझाया, तो पहले वो जाके पढ़ो तभी MDP समझ में आएगी, अदरवाइज़ कोई मतलब नहीं है इसका पढ़ने का, ठीक है। सो MDP यही चीज़ है। अब MDP क्या है वो बता लेते हैं। सो जो पहली लाइन लिखी वो यही लिखी है कि फॉर्मुलाइज है reinforcement Learning प्रॉब्लम से MDP, ठीक है। सिंपल सी बात है, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ये है, MDP को जानने से पहले यार ये जो डेफिनेशन है उसको पढ़ने से पहले एक जो इसका डायग्राम है जो reinforcement Learning का ही है लगभग, आप ये समझ सकते हो, ये आपको MDP के अंदर भी बनाना ही है, ठीक है। सेम ही चीज़ है दोनों लगभग। एक चीज़ होती है जो मैं अभी आपको जस्ट बताऊंगा, अभी पहले डायग्राम देख लेते हैं। तो इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंट से स्टेट में गया तो एजेंट है ना, इन्वायरमेंट से सीख रहा है, स्टेट बदल गया, फिर एक्शन परफॉर्म किया, then अगर एक्शन सही निकला तो उसको रिवॉर्ड मिलने वाला है, अदरवाइज उसने जो एक्शन परफॉर्म किया वो नहीं सही आउटपुट जनरेट कर रहा है, सो उसको रिवॉर्ड कम मिलने वाला है, ठीक है। तो रिवॉर्ड की इसमें यही reinforcement Learning का यही है कि वो मैक्सिमम रिवॉर्ड एजेंट जो है गेन करना चाहिए, ठीक है, मैक्सिमम रिवॉर्ड की तरफ जाना चाहिए, बात खत्म होती है। शॉर्ट सिंपल वे में ये डायग्राम है जिसके अंदर आपको सामने पांच चीज़ें दिख रही हैं। एक एनवायरनमेंट है, एजेंट है, एक्शन है, स्टेट एंड रिवॉर्ड्स है। आई होप आपको ये बेसिक आइडिया लग रहा होगा कि एजेंट क्या है, एनवायरनमेंट क्या है, एक्शंस क्या है, रिवॉर्ड्स क्या है एंड स्टेट्स क्या है, ठीक है। इतना भी नहीं बताया तो भाई मैं तब भी आपको कहूँगा कि यार ये सारी चीज़ें पहले देख लो। एजेंट क्या होता है, जो एक्शन परफॉर्म करता है, ठीक है। एक्शन मतलब काम करना, ये तो ख़त्म ही चीज़ है, ठीक है। एनवायरनमेंट जहाँ से सीख रहा है कुछ ना कुछ, स्टेट्स स्टेट चेंज कर करके आगे बढ़ रहा है, रिवॉर्ड्स आपको पता ही है क्या होता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, बात क्लियर है, तो ये डायग्राम क्लियर होना चाहिए। अब मैं आपको बताने वाला था कि reinforcement Learning जो है वो यार एक आप मॉडल बेस्ड लर्निंग होगी, ठीक है। reinforcement Learning एक जो है मॉडल बेस्ड लर्निंग, उसी का पार्ट है MDP, Markov decision process जो है मॉडल बेस्ड लर्निंग का ही पार्ट है। दूसरी होती है मॉडल फ्री लर्निंग, जो कि अपन सारसा और वो क्यू लर्निंग पढ़ेंगे तब वो काम आएगी। एक मॉडल बेस्ड लर्निंग है, एक मॉडल फ्री लर्निंग है। सो, एक क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से आपको एक पॉइंट लिखना है MDP के अंदर। जब भी अगर आपसे MDP पूछा जाएगा, मार्कोव डिसीजन प्रोसेस पूछा जाएगा, तो आपको एक पॉइंट लिखना है कि Markov decision process is a reinforcement model based technique या मॉडल बेस्ड लर्निंग है। रीइंफोर्समेंट की कौन सी लर्निंग है? मॉडल बेस्ड, ठीक है, मॉडल बेस्ड लर्निंग है कौन? Markov Decision Process. बात क्लियर है। इसके अंदर इसका मतलब क्या हुआ, मॉडल बेस्ड का मतलब क्या हुआ कि मॉडल पे डिपेंडेंट है, मतलब कि यार जो स्टेट है, जिस स्टेट में आप एक्शन परफॉर्म कर रहे हो उसकी जस्ट प्रीवियस वाली स्टेट पे वर्क होगा, ठीक है, और ये जो बाकी रिमेनिंग स्टेट है उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। ये है इसका मेन फंडा MDP का। ये कब समझ में आएगा अभी आपको नेक्स्ट स्लाइड के अंदर बताया जाएगा, ये डेफिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी फ़िलहाल ये जो पॉइंट है वो समझते हैं एंड ये भी देख लेते हैं। इन MDP मतलब Markov decision process, the agent constantly interact with the environment, लगातार, है ना, then and perform the actions. At each action the environment responds and generate a new states. तो ये बात समझ में आ रही है इस डायग्राम से, ठीक है। हर बार क्या कर रहा है एजेंट, एक्शन परफॉर्म कर रहा है, एनवायरनमेंट से सीखता जा रहा है, ठीक है। तो उसको शुद्ध इंग्लिश भाषा में लिखा गया है, सिंपल एकदम तरीके से। एक बार आप पढ़ भी लोगे तो आपको दिमाग में बैठ जाएगी। तो एक बार दोबारा से देखते हैं, तो जो एजेंट है जो, ठीक है, वो कॉन्स्टेंटली क्या कर रहा है, इंटरेक्ट कर रहा है एनवायरनमेंट से एंड कर रहा है परफॉर्म एक्शंस, एक्शन परफॉर्म कर रहा है और हर बार जो एक्शन है वो न्यू स्टेट जनरेट करते जा रहा है, ठीक है। तो ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। अब जो बच रही बीच वाली, if the environment is completely observable then its dynamic can be modelled as Markov process, है ना। क्या ये मार्कोव प्रोसेस है? अब इसको समझते हैं मार्कोव प्रोसेस क्या है। तो इसको समझने के लिए आप यहाँ पे मार्कोव प्रॉपर्टीज़ या फिर इसकी जो चार टपल्स हैं ये वहाँ पे दिख रही है आपको, स्टेट, एक्शन, रिवॉर्ड, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको लिखना है। एनवायरनमेंट के बारे में भी लिख सकते हो, स्टार्टिंग मैंने बताई दिया एनवायरनमेंट क्या है, एजेंट क्या है, स्टेट क्या है, रिवॉर्ड्स क्या है, एक्शंस क्या है, ये सब चीज़ मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया डायग्राम से। अब यहाँ पे लिखा है कि MDP is use to describe the environment for the कौन सी? आर एल का मतलब क्या? reinforcement Learning, ठीक है। And almost all the R L problems, मतलब reinforcement learning problems can be formalised by using MDP, ठीक है। सही सरल भाषा, कोई इतना खतरनाक नहीं। इसमें मुझे मेजर चार टपल्स हैं, स्टेट है, एक्शन है, प्रोबेबिलिटी है और रिवॉर्ड्स है। अब ये जो प्रोबेबिलिटी है वो कौन सी प्रोबेबिलिटी है? यहाँ पे एक आप ट्रांजिशन मैट्रिक्स बनाएंगे जिसके अंदर प्रोबेबिलिटी लिखी जाएगी हर एक स्टेट्स की, है ना, और जिसकी प्रोबेबिलिटी हाई होगी वो वाला एक्शन परफॉर्म किया जाएगा। ये रहता है इस अंदर, ठीक है, इसके अंदर। सो एस क्या है भैया? Set of finite state, finite state होने वाली, एक्शन होने वाला है, रिवॉर्ड्स, ठीक है, आर ए जो है रिवॉर्ड्स है, एंड पी जो है प्रोबेबिलिटी है। अब MDP यूज़ करता है मार्कोव प्रॉपर्टी, सो that कि जो MDP है वो ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क करे, ठीक है। तो मार्कोव प्रॉपर्टी क्या है वो भी तो जानना ज़रूरी है। इतना मेरे ख्याल से सभी को समझ में आ गया होगा जितना जितना मैंने बता दिया आप लोगों को। ये जो चीज़ें हैं ये अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। Markov Decision Process क्या है, MDP क्या है, एक reinforcement Learning का ही एक आप फॉर्मुलाइज वर्जन कह सकते हो, फॉर्मुलाइज वे है। दूसरी चीज़ ये मॉडल बेस्ड है ना लर्निंग के पार्ट है, reinforcement Learning में मॉडल बेस्ड लर्निंग का ही पार्ट है। ये जो यूज़ करता है वो भैया इन्वायरमेंट से सीखता जाता है और हर बार एक्शन परफॉर्म करता है और नई स्टेट जनरेट करता रहता है। ये चीज़ है। डायग्राम बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यहाँ पे जो एक चीज़ है चार टपल्स के बारे में बता देना। अब ये जो प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी यूज़ होती है अपन किसके लिए बनाते हैं, स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स बनाते हैं। मैट्रिक्स के अंदर प्रोबेबिलिटी लिखी जाती है, जिस स्टेट की प्रोबेबिलिटी हाई होगी वो स्टेट का एक्शन परफॉर्म किया जाएगा। काफ़ी सिंपल चीज़ है। अब मार्कोव की प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हैं। मार्कोव की प्रॉपर्टी क्या कहती है, if it state that if the agent is present at current state S one, अगर कोई एजेंट एस वन पे करंट स्टेट उसकी एस वन है और वो परफॉर्म कर रहा है एक्शन ए वन, ठीक है, क्या परफॉर्म कर रहा है, एक action A one state S one पे, and move to the state S two, then the state transaction from S one to S two only depends on the current state. सिर्फ वो करंट स्टेट पे ही डिपेंड होगा, पीछे की जितनी भी स्टेट और एक्शंस होंगे उसमें कोई भी कुछ उसकी डिपेंडेंसी नहीं रहेगी, ठीक है। Does not depend on past action, rewards और स्टेट, ये बात क्लियर है। अगर कोई करंट स्टेट एस वन पे कोई एक्शन परफॉर्म कर रहा है A one, agent action perform कर रहा है A one current state S one पे और वो मूव कर रहा है स्टेट एस टू पे, सो उसकी जो भी पास्ट के एक्शंस हैं या पास्ट के रिवॉर्ड्स हैं या पास्ट की कोई भी स्टेट है उस पर डिपेंडेंसी ख़त्म हो जाती है, उस पर कोई डिपेंडेंसी नहीं। यही है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मार्कोव प्रॉपर्टी का, सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसको लिख लेना पेपर के अंदर स्टार्टिंग में ही, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि मार्कोव प्रॉपर्टी ये है, आपने बेसिक बेसिक ये लिख देना है, देन डायग्राम बना देना है, डायग्राम को एलेबरेट कर देना है, और ये जो लिखा है ये चाहो तो शुरू में भी लिख लो और उसके बाद मार्कोव प्रॉपर्टी मेंशन करने के बाद ये भी दोबारा से लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको शुरू में यही समझाना है, स्टेट्स बना देना बहुत सारी, मार्कोव डिसीजन या मार्कोव प्रॉपर्टी यही है कि जिस करंट स्टेट पे खड़ा है बंदा या करंट स्टेट से मूव कर रहा है नेक्स्ट स्टेट पे, सो नेक्स्ट स्टेट पे आ गई करंट स्टेट वन थी, let suppose state one, next state state two है, सो इसकी डिपेंडेंसी सिर्फ इन दोनों स्टेट्स के बीच में होनी चाहिए, रादर देन द पास्ट, उसमें कुछ उसका इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगा। तो पास्ट की जितनी भी स्टेट्स हैं उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उसके कोई भी एक्शन या उसके कोई रिवॉर्ड्स में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगा। यही है एग्जाम्पल, बेस्ट प्रॉपर्टी जो है मार्कोव की यही है। अब बात करते हैं इसके एग्जाम्पल्स की, ठीक है। बहुत ही प्यारा गेम है चेस गेम, सबने चेस खेला होगा, तो अभी उसको समझते हैं। उससे पहले ये जो बात है वो जब तक क्लियर नहीं होती है, रिपीट करो वीडियो को, तभी मज़ा आएगा, तभी आप मार्क्स गेन कर पाओगे। जब तक आपने ये लाइन लिखी नहीं है, ये लाइन समझी नहीं है, तब तक आपका इसमें मार्क्स लेना, समझ रहे हो, फुल नहीं मिल पाएगा। क्लियर कट बात बता रहा हूँ। अब बात करते हैं एग्जाम्पल की। एग्जाम्पल चेस गेम है। चेस गेम में क्या होता है कि प्लेयर जो फोकस रहता है करंट स्टेट पे, और वो पास्ट की स्टेट क्या याद रखता है क्या? नहीं। हर एक बार यहाँ पे मान लो आ, कुछ भी आपकी आ, जो भी है गोट है वट एवर, तो यहाँ पे उसने एक मूव एक्शन परफॉर्म कर लिया, अब वो इसकी जगह अब जो उसका नेक्स्ट जो है है ना, तो उसके ऊपर फोकस करेगा, ना कि इसके मूव्स के ऊपर, ठीक है। सो यही है कि हर एक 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 स्टेप्स या फिर करंट स्टेट पे ही उसका मूव रहेगा या फिर फोकस रहेगा, लास्ट की चीज़ें वो उसका कोई लॉजिक रहना नहीं है, ठीक है। तो यही है एक्चुअल गेम, चेस गेम का एग्जाम्पल, जो कि मार्कोव प्रॉपर्टी के अंदर आप लिख सकते हो। और ये जो बात है कि करंट स्टेट पे अगर एक्शन परफॉर्म हो रहा है ए वन और मूव हो गई स्टेट एस टू पे, सो जो डिपेंडेंसी वो एस वन और एस टू पे ही रहने वाली है, रादर देन जो उसकी प्रीवियस स्टेट थी उस पर नहीं। एक बहुत ही अच्छे एग्जांपल है, जैसे कि एस वन से लेके एस टी स्टेट है और एस टी स्टेट से S T plus one state है। अगर ये एस टी स्टेट इसकी करंट स्टेट है, ये मूव हो गया एस टी प्लस वन पे, है ना, एक एक्शन परफॉर्म कर लिया ए टी। सो उस सिचुएशन पे क्या होगा कि जो एस टी की एस टी प्लस वन अगर अपन कैलकुलेट करने जाएंगे, एस टी प्लस वन अगर कैलकुलेट करने जाएंगे, सो वो डिपेंडेंट होगा सिर्फ S T plus S T और ए टी पे, ना कि जो एस वन से लेके एस टी माइनस वन तक जितने भी होंगी उस पर कोई डिपेंडेंसी इसकी रहेगी नहीं। बात क्लियर है? सिर्फ डिपेंडेंसी उसकी प्रीवियस वाली स्टेट पे ही रहेगी, मात्र एक स्टेट पे, ओनली सिंगल स्टेट पे, ठीक है। ये बात समझ में आती है, डिपेंडेंसी सिर्फ इतनी होगी, इतनी डिपेंडेंसी होगी। अगर अपन S T one, S T plus one को फाइंड करना चाह रहे हैं तो ये चीज़ है Markov decision process. I think ये बात क्लियर हो गई होगी। एंड सभी को ये जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये लास्ट लाइन जो पेज की है, लास्ट पीपीटी है, जो ये वाला एग्जाम्पल गेम का एग्जाम्पल भी समझ में आ गया होगा, और जो मार्कोव प्रॉपर्टी है वो समझ में आ गई होगी। मार्कोव प्रॉपर्टी को स्टार्टिंग में लिखना, देन उसके बाद आप फिर से स्टार्ट करना कि Markov property model based reinforcement learning का एक्चुअल है, ठीक है, पार्ट कह लो, reinforcement Learning का फॉर्म है, मार्को मॉडल बेस्ड लर्निंग है, ठीक है। फिर उसके बाद समझा देना कि फॉर्मलाइज्ड reinforcement Learning है, देन ये बता देना, ये बता देना जो जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। देन डायग्राम बना के डायग्राम को एक्सप्लेन कर देना, चार टपल्स बता देना। प्रोबेबिलिटी का काम क्या है कि जो स्टेट ट्रांजेक्शन मैट्रिक है उसके अंदर अपने स्टेट्स को मैनेज करना और उसकी प्रोबेबिलिटी जिसकी हायर होगी उस स्टेट में एक्शन परफॉर्म किए जाएंगे। तो ये जो चीज़ है यही है भैया Markov decision process. I think so ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा एंड किसी को भी इसमें अब दिक्कत नहीं बैठ रही होगी। तो फिलहाल मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन ट्राई करेंगे जो कि अलग हो, मतलब मार्कोव डिसीजन का जो नेक्स्ट पार्ट है ये तो ख़त्म हो गया MDP. अब जो reinforcement Learning है उसका जो नेक्स्ट पार्ट है सारसा और क्यू लर्निंग, तो ट्राई करेंगे इनके ऊपर वीडियोस डालने का जल्दी से। तो फिलहाल मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।